विद्यार्थियों, आज की कक्षा में हम समझेंगे गणित कक्षा 5 में प्रश्नावली 3.1 जो गुणे से संबंधित प्रश्नावली है, इसमें सवाल नंबर 2। आइए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 2, देवनागरी लिपि की संख्याओं का गुणा कीजिए। तो हम देवनागरी लिपि में लिखी संख्याओं का गुणा समझेंगे, आसान तरीके से हल करेंगे। पहला है इसमें पांच सौ बासठ गुणा तीन सौ चौरासी। पांच सौ बासठ का गुणा तीन सौ चौरासी से करना है। हम यहाँ लिखेंगे पांच सौ बासठ और नीचे लिखेंगे तीन सौ चौरासी और इनका गुणा करेंगे। पहले इकाई का गुणा, फिर दाई का, फिर सैकड़ा का। इकाई इस चार का गुणा हम इनसे करेंगे, चार का गुणा दो से करेंगे, चार दूनी आठ, चार का गुणा छह से करेंगे, चार छंग चौबीस, चौबीस का चार हासिल लगा दो, चार का पांच से करेंगे, चार पंजे बीस, बीस और दो बाईस। अब हम दाई का शुरू करेंगे, दाई से लिखेंगे, इकाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे, दाई से लिखेंगे अपन। आठ का गुणा दो से आठ दूनी सोलह, सोलह का छह हासिल लगा एक, आठ का छह से आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस और एक उनचास, उनचास का नौ हासिल लगा चार, आठ का पांच से आठ पंजे चालीस, चालीस और चार चौवालीस। अब हम सैकड़ा का शुरू करेंगे तो इकाई दाई सैकड़ा सैकड़ा से लिखेंगे, इकाई दाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे। तीन का गुणा दो से तीन दूनी छह, तीन का छह से तीन छंग अठारह, अठारह का आठ हासिल लगा एक, तीन का पांच से तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह। अब हम इनको जोड़ लेंगे।
आठ का आठ, चार और छः दस, दस का जीरो, हासिल लगा एक, दो में एक जोड़ेंगे तीन, तीन और नौ बारह, बारह और छः अठारह, अठारह का आठ, हासिल लगा एक, दो और एक तीन, तीन और चार सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह का पाँच, हासिल लगा एक, चार और एक पाँच, पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह का एक, हासिल लगा एक, एक और एक दो। ये हमारी जोड़ हो चुकी है। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दो लाख पंद्रह हजार आठ सौ आठ। ये हमारा पहला वाला गुणा हुआ। अगला दूसरा सात सौ पंद्रह गुणा दो सौ साठ, सात सौ पंद्रह का गुणा में दो सौ साठ से करना है। सात सौ पंद्रह और नीचे लिखेंगे हम दो सौ साठ, गुणे का चिन्ह, जीरो का गुणा पांच से जीरो, जीरो का गुणा हम किसी से भी करते हैं जीरो ही प्राप्त होता है। जीरो का गुणा एक से करेंगे तो भी जीरो, जीरो का सात से करेंगे तो भी जीरो। अब हम दाई का शुरू करेंगे, दाई से लिखेंगे, इकाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे। छह का पांच से छह पंजा तीस, तीस का जीरो, हासिल लगा तीन। छह का एक से छह कम छह, छह में तीन जोड़ेंगे नौ, छह का सात से छह सत्ता बयालीस। अब हम सैकड़ा का शुरू करेंगे, इकाई दहाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे, सैकड़ा से लिखना शुरू करेंगे। दो का पांच से दो पंजा दस, दस का जीरो, हासिल लगा एक। दो का एक से करेंगे दो एकम दो, दो में एक जोड़ेंगे तीन, दो का सात से दो सत्ता चौदह। अब हम इनको जोड़ लेंगे, जीरो का जीरो, जीरो का जीरो, नौ का नौ, दो और तीन पाँच, चार और चार आठ और एक का एक। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख पिचासी हजार नौ सौ। ये हमारी दूसरी वाले जोड़, दूसरा वाला गुणा हुआ। तो विद्यार्थियों आगे बढ़ते हैं। अगला तीसरा, चार सौ छत्तीस गुणा पाँच सौ, चार सौ छत्तीस का गुणा हमें पाँच सौ से करना है। लिखेंगे चार सौ छत्तीस और उसके नीचे पाँच सौ लिखेंगे, गुणा करेंगे। ज़ीरो का गुणा छः से ज़ीरो ज़ीरो का गुणा तीन से ज़ीरो ज़ीरो का गुणा चार से ज़ीरो। अब हम दाई का शुरू करेंगे, दाई से लिखेंगे। ज़ीरो का गुणा छः से ज़ीरो ज़ीरो गुणा तीन से ज़ीरो ज़ीरो गुणा चार से ज़ीरो। अब हम सैकड़ा का शुरू करेंगे, इकाई और दाई के नीचे क्रॉस, सैकड़ा से लिखना शुरू करेंगे। पाँच का छः से पाँच छंग तीस तीस का ज़ीरो, हासिल लगा तीन, पाँच का तीन से पाँच या पंद्रह पंद्रह में तीन जोड़ेंगे अठारह अठारह का आठ, हासिल लगा एक, पाँच का चार से पाँच चौक बीस बीस और एक इक्कीस। अब हम इनको जोड़ लेंगे। ज़ीरो का ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो ज़ीरो का ज़ीरो, आठ का आठ, एक का एक, दो का दो। इकाई दहाई सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार लाख, दो लाख अठारह हज़ार। ये हमारा गुणा हो चुका है। अगला गुणा चौथा, छह सौ सोलह गुणा छह सौ चौंतीस। छह सौ सोलह का गुणा हमें छह सौ चौंतीस से करना है। छह सौ सोलह, छह सौ चौंतीस गुणे का चिन्ह लगाएँगे। अब हम इकाई का शुरू करेंगे। चार का गुणा छह से चार छंग चौबीस चौबीस का चार हासिल लगा दो। चार का एक से चार एकम चार चार में दो जोड़ेंगे छः, चार का छः से चार छंग चौबीस। अब हम दाई का शुरू करेंगे तो हम इकाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे, दाई से लिखना शुरू करेंगे। तीन का छः से तीन छंग अठारह अठारह का आठ हासिल लगा एक, तीन का एक से करेंगे तीन एकम तीन तीन में एक जोड़ेंगे चार, तीन का छः से तीन छंग अठारह। अब हम सैकड़ा का शुरू करेंगे, इकाई दाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे, सैकड़ा से लिखना शुरू करेंगे। छः का छः से छः छंग छत्तीस छत्तीस का छः हासिल लगा तीन, छः का एक से करेंगे छः कम छः, छः में तीन जोड़ेंगे नौ, छः का छः से करेंगे छः छंग छत्तीस। अब हम इनको जोड़ लेंगे।
चार का चार, छः और आठ, चौदह चौदह का चार, हासिल लगा एक एक और चार पाँच पाँच में चार जोड़ेंगे, नौ नौ में छः जोड़ेंगे, पंद्रह पंद्रह का पाँच, हासिल लगा एक, दो में एक जोड़ेंगे तीन तीन में आठ जोड़ेंगे ग्यारह ग्यारह में नौ जोड़ेंगे बीस बीस का ज़ीरो, हासिल लगा दो दो और एक तीन तीन और छः नौ, और ये तीन का तीन। इकाई दाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तीन लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ चौवालीस। ये हमारा गुणा हो चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पांचवा, आठ सौ तेईस गुणा चार सौ बानवे। आठ सौ तेईस का गुणा चार सौ बानवे से करना है। हम ये लिखेंगे आठ सौ तेईस और इसके नीचे चार सौ बानवे गुणा करेंगे। इकाई का शुरू करेंगे, दो का गुणा तीन से दो तिया छः, दो का दो से दो दूनी चार, दो का आठ से दो अटा सोलह। अब हम दाई का शुरू करेंगे, इकाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे, दाई से लिखेंगे नौ का तीन से नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस का सात, हासिल लगा दो, नौ का दो से नौ दूनी अठारह, अठारह और दो बीस, बीस का ज़ीरो, हासिल लगा दो, नौ का आठ से नौ अटा बहत्तर, बहत्तर और दो चौहत्तर। अब हम सैकड़ा का शुरू करेंगे, इकाई दाई के नीचे क्रॉस लगा देंगे, सैकड़ा से लिखेंगे चार का तीन से चार तिया बारह, बारह का दो हासिल लगा एक, चार का दो से चार दूनी आठ, आठ और एक नौ, चार का आठ से चार बटा बत्तीस। अब हम इनको जोड़ देंगे, छः का छः, चार और सात ग्यारह, ग्यारह का एक, हासिल लगा एक, छः और एक सात, सात और दो नौ, एक और चार, पाँच पाँच और नौ, चौदह चौदह का चार, हासिल लगा एक, सात और एक, आठ आठ और दो, दस दस का ज़ीरो, हासिल लगा एक, तीन और एक, चार। इकाई दही सैकड़ा हज़ार, दस हज़ार लाख, चार लाख चार हज़ार नौ सौ सोलह। ये हमारा गुणा हो चुका है। तो विद्यार्थियों, आज की क्लास में हमने गणित कक्षा पाँच में प्रश्नावली तीन पॉइंट एक का दूसरा सवाल समझा, जिसमें देवनागरी लिपि की संख्याओं का गुणा हमने सरल तरीके से हल किया। विद्यार्थियों, आप भी इस प्रकार के सवालों का नियमित अभ्यास कीजिए। उम्मीद करता हूं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक साथियों, विद्यार्थियों, मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.